Hello guys, welcome back to Vishesh Classes. तो आज का हमारा टॉपिक है multiple choice questions on Indian logic. ये क्वेश्चन जून 2019 और दिसंबर 2019 के शिफ्ट से हैं, सभी शिफ्ट से। तो इससे पहले मैं Indian logic का कंसेप्ट पूरा रिवाइज़ करा चुकी हूँ, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो ज़रूर देखिएगा। यहाँ पे आई कार्ड पे भी है लिंक और मैं नीचे भी डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगी, तो उनको ज़रूर देखिएगा, वहाँ से आपके कंसेप्ट भी क्लियर हो जाएंगे और ये क्वेश्चन भी आप इजीली अटैम्प्ट कर पाएंगे। ट्रस्ट मी, एक या दो क्वेश्चन हमेशा हर शिफ्ट में आया ही है अभी जून, तो क्योंकि नया कंसेप्ट था तो ये आएगा भी, तो आप अच्छे से करें। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो do subscribe my channel and do share with your friends and family. तो शुरू करते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है, consider the example provided below, there is no jar now on the ground, identify the means of knowledge pramana involve in the example. Options हैं अनुलब-, अन-, Anuplabdhi, Aryhpatti, Pratyaksha, Anumana. तो वो कह रहा है कि उसने ना देखा है कि ग्राउंड पे कोई भी जार नहीं है। तो हमें पता है कि जब कुछ नहीं होता, मतलब अगर कुछ नहीं भी है, ठीक है, नॉन परसेप्शन भी है, तब भी हम क्या करते हैं, हमें कुछ नहीं भी दिख रहा तब भी हम क्या मान के चलते हैं कि वहाँ पे हमें नॉलेज गेन हुई है, ठीक है, सो कहीं से कुछ वो सोर्स है नॉलेज का। तो वो जब यहाँ पे ऐसा होता है कि नॉन परसेप्शन हो रहा है या फिर हम अपनी उससे मतलब कुछ ना होने के बाद भी हमें कुछ नॉलेज गेन हो रही है, तो वो होती है अनुपलब्धि, ठीक है। तो इसका आंसर है अनुपलब्धि। Next, consider the example given below कि देवदत्ता इज़ ग्रोइंग फैट, कि देवदत्ता है जो वो uh, मोटा हो रहा है। He does not eat food during the day, वो दिन में खाना नहीं खाता है। Therefore he must be eating food during the night, other things being equal. और identify the logic involve in the example. तो देखो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ से हम कुछ इन्फर करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, अर्थ निकालने की कोशिश कर रहे हैं कि उसने बोला कि यार देवदत्त ना बहुत मोटा हो रहा है पर वो दिन में भी नहीं खाता। अब ऑब्वियसली अगर वो दिन में नहीं खाता और मोटा भी हो रहा है, बिना खाए तो कोई ऐसे मोटा होगा नहीं, थोड़ा बहुत मतलब करके कुछ तो खा ही रहा होगा। तो उसने बोला कि यार वो रात को खा रहा होगा फिर, मतलब क्योंकि अब उस चीज़ को इक्वल भी तो करना है कि देवदत्त मोटा भी हो रहा है और वो खा भी नहीं रहा, तो ऐसा तो हो नहीं सकता। तो वो क्या कर रहा होगा, रात को खा रहा होगा। तो जब हम ऐसे अर्थ निकालते हैं, मतलब एक सोर्स ऑफ नॉलेज का ऐसे अर्थ, सोर्स ऑफ नॉलेज को, अर्थ को एक as a source of knowledge लेके चलते हैं, मतलब अपने से इन्फर करते हैं, तो उसमें होता है अर्थपति, ठीक है। तो यहाँ पे जो इसका आंसर है वो क्या है, अर्थपति, ठीक है। जो लॉजिक था वो कौन सा इंक्लूड होगा, अर्थपति। Next, consider example provided below, the the gavya is like my cow, ठीक है। अभी देखो यहाँ पे क्या है कि हम कंपेयर कर रहे हैं दो चीज़ों में। कंपेयर करना कि मतलब कि जो मेरी गव्या है वो क्या है, काउ के इक्वल है, ठीक है। मतलब जैसे मैंने, अगर आपने मेरे वो Indian logic वाले देखे हैं तो उसमें कंपैरिजन में मैंने बताया था कि क्या था, कंपैरिजन जब हम करते हैं तो उसमें क्या होता है कि वो बोलता है कि जैसे एक एग्जांपल देके बताया था कि चांदी जैसा रंग है तेरा, सोने जैसे बाल। अब उसने क्या किया है कि उसको ऐसे कंसिडर किया है, उसने उसको लगा कि वो इतनी सुंदर है तो उसने उसको वो रूप दिया, ठीक है। तो ये जब एक कंपेयर करना हो जाता है तो वहाँ पर हम जो यूज़ करते हैं वो यूज़ करते हैं कंपैरिजन, ठीक है।
नेक्स्ट आता है the term paksha according to classical Indian school of logic refers to following terms in the process of inference. तो वो होता है जो पक्षा है वो होती है हमारे पास माइनर टर्म, ठीक है, पक्षा होती है माइनर टर्म और हेतु होती है मिडल टर्म, ठीक है। Next, the distinction between laukik and alaukik is made with the reference to which of the following Pramanas. जिसमें हमें लौकिक और अलौकिक का पता चलता है तो वो रेफरेंस किस में होते हैं। देखो ये मैंने उसमें कराया है, अगर आपने वो देखी है वीडियो, उसमें क्या है कि इसने बोला कि जो लौकिक और अलौकिक होते हैं उसमें जो, अ, परस-, आपकी जो परसेप-, Pratyaksha है, प्रत्य-, परसेप्शन है वो बटी होती है लौकिक में। लौकिक में होता है कि जैसे उसने बोला था कि वेदास हैं, वेदास, अ, मतलब कि जो उसमें लिखा होता है, क्योंकि हम यहाँ पे अपने सेंसेस से करते हैं, डायरेक्ट परसेप्शन से करते हैं जो भी हम देख रहे हैं। तो उसने बोला कि जो वेदास हैं वो क्या है, अ, गॉड ने क्रिएट किया, तो मैं ट्रस्ट करूँगी उसके हर एक वर्ड पे, ठीक है। तो ऐसे ही अलौकिक क्या कहता है कि जो गुरु हैं, जो मतलब, अ, जिन, अ, जिन पे हम ट्रस्ट वर्दी पर्सन हैं, जिस पे हम ट्रस्ट कर सकते हैं, तो उन्होंने जो लिखा है मैं उन पे ट्रस्ट करूँगी। तो जो डिस्टिंक्शन है लौकिक और अलौकिक के बीच में वो किस में होता है, प्रत्यक्ष में, परसेप्शन में। C is the right answer. The distinction between savikalpa and determinate and nirvikalpaka indeterminate is made with the respect to which of the following Pramanas? Anuman, Pratyaksha, Aryhpatti और Upmana. देखो पहले हम सभी पढ़, पढ़ लेते हैं कि क्या होता है। ये एक परसेप्चुअल कॉग्निशन है। इस, इसमें क्या होता है कि जो हमारी सेंस ऑर्गन्स होती है वो ऑब्जेक्ट से कनेक्ट करने की कोशिश करती है, ठीक है, कॉन्टेक्ट करती है। तो एज ए रिजल्ट हमें पता है कि यार ये ऑब्जेक्ट ऐसा दिख रहा है तो ये, अ, होगा। जैसे मैंने वो नींबू वाला एग्जाम्पल दिया था आपको, ठीक है। तो ये, अ, ये परसेप्शन मतलब कि अगर मैंने देखा कि नींबू खट्टा था तो मैं उसकी तरह से ही कोई आगे, आगे देखूंगी तो मुझे पता होगा कि यार उसका टेस्ट क्या है, खट्टा है, नींबू जैसा कुछ देखूंगी तो। तो लैंग्वेज यहाँ पे जो यूज़ हो रही है जब, अ, हम एक ऑब्जेक्ट को करने, करने में यूज़ करते हैं लैंग्वेज ये डिनोट करने में, तो उसको हम सविकल्पा परसेप्शन बोलते हैं, ठीक है। ऑब्जेक्ट डिटरमाइंड होता है कुछ क्वालिटीज़ से, मतलब कुछ, और हम उसको अलग करते हैं कि यार ये चीज़ ये है, मतलब हमें एक डेफिनेट आइडिया होता है, क्यों हम अपने डायरेक्ट परसेप्शन से उसको एज्यूम कर रहे होते हैं कि यार ये यही चीज़ है, ठीक है। तो जो ये हम ये निर्विकल्प का जो मतलब नई, अ, उससे करते हैं हम सविकल्प का, तो ये सब किस में होता है, प्रत्यक्ष में आता है। तो आंसर क्या है, प्रत्यक्ष, परसेप्शन, ठीक है। नेक्स्ट आता है the term yogaja initiative pertains to which of the following, योग्य, योग्य बोल सकते हैं हम, pertains to which of the following, या फिर योग बोल सकते हैं, परसेप्शन, ठीक है। तो इसमें भी हाँ, परमानाज, तो इसमें भी कौन सा आएगा, कौन से परमाना में होता है, ये भी परसेप्शन में होता है। इसमें क्या होता है कि जो इन-, ये, अ, इमीडिएट परसेप्शन होता है, जो हम जितनी भी ऑब्जेक्ट का करते हैं, चाहे हमने वो पास्ट में देखी हो, प्रेजेंट में देख रहे हैं या फिर फ्यूचर में आगे हम देखने वाले हैं, तो ये हमारा योगिक मेडिटेशन होता है, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, योग्य परसेप्शन, ठीक है। एक सुपर नेचुरल पावर की तरह हम इसको कंसिडर कर सकते हैं, जो किससे आती है, योगाभ्यास से ही आती है, ठीक है। जैसे बड़े बड़े गुरु, अ, अ, करते हैं, साधु संत करते हैं, तो ये हम इसमें बोल सकते हैं। तो वो परसेप्शन से ही आते हैं। होता है ना कि डायरेक्ट कांटेक्ट हो रहा है भगवान के साथ, तो वो यही बोल रहा है कि एक सुपर नेचुरल पावर होती है जिसे हम ये करने की कोशिश करते हैं। Next, which of the following is not correct with reference to anumana according to classical Indian school of logic. इसने बोला है कि जो इनमें से कौन सा करेक्ट नहीं है, ठीक है। Linga sadhana is a middle term, this is true, sadhana middle term होती है। Paksha is the minor term और sadhya is the major term, ठीक है, साध्या मेजर टर्म है, और हेतु इज़ द माइनर टर्म, हेतु माइनर टर्म नहीं होती आपकी, ठीक है, हेतु माइनर टर्म नहीं होती। नेक्स्ट आता है which of the following is signified by term hetu in the process of anumana in the classical Indian school of logic. देखो यह क्या कहता है कि जो इसमें से जो सिग्निफाई कर रहा है वो क्या है, ठीक है। अनुमान की जब हम प्रोसेस करते हैं तो ये structure and kinds of anumana में से है, अनुमाना में से है क्वेश्चन, तो वो ज़रूर का देखना। तो इसने क्या बोला है देखो कि वो हेतु को हम कैसे कर सकते हैं कि वो होता है example provided, statement of reason, proposition to be proved and conclusion proved. वो होता है स्टेटमेंट ऑफ रीज़न, ठीक है, क्योंकि हमारे पास मिडल टर्म होती है जो क्या करती है, ब्रीच करती है माइनर टर्म और मिडल मेजर टर्म को एक साथ, ठीक है। तो वो बताते हैं कि ये किस वजह से हुआ, ठीक है, इसका रीज़न क्या था। तो यहाँ पे जो हेतु है वो हमेशा क्या होती है, स्टेटमेंट ऑफ रीज़न। तो B is the right answer. In the age of four Veda students were admitted to Vedic school after performance of which ceremony. जब वैदिक स्कूल्स में जब हम हमने जो वेदास वाला पढ़ा था तो उसमें यही पूछ रहे हैं कि जब वैदिक स्कूल में स्टूडेंट को एडमिट किया जाता था तो वहाँ पे कौन सा मतलब किस कौन सी सेरेमनी पहले होती थी, तो वहाँ पे पहले होती थी उपनयन सेरेमनी, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन है उपनयन सेरेमनी। नेक्स्ट आता है which of the following is not necessary step when you present an argument based on the inference before the according to classical Indian school of logic. देखो आप उसके पास उस, आपके पास क्या होती है वहाँ पे प्रतिज्ञा बोल सकते हैं, मैं प्रतिज्ञा बोल सकते हैं, हेतु होती है, उसके बाद उदाहरण होता है, उसके बाद उपनन्य होता है कि हम उसके ऊपर क्या रेफरेंस निकाल रहे हैं, और उसके लास्ट में हमारे पास होता है निगमन, जो निष्कर्ष हम निकालते हैं। तो इसमें से जो आपके पास नहीं है वो है उपमा, उपमाना नहीं होता, उपमान नहीं होता, वो, वो तो आपका एक प्रमाण का है, ठीक है। तो जब हम अनुमान में जब ये लगाते हैं तो हमारे पास क्या होता है, सिर्फ ये तीन होते हैं, उपमान नहीं होता, ठीक है। नेक्स्ट आता है which one of the following is significantly by उदाहरण। अब जब उसने हेतु का पूछा था तो हेतु हमारे पास क्या था, स्टेटमेंट ऑफ रीज़न। अब ये क्या कह रहा है, उदाहरण क्या है, उदाहरण क्या है, स्टेटमेंट ऑफ रीज़न है, प्रोपोजिशन टू बी प्रूव्ड है, कंक्लूजन प्रूव्ड है, universal proposition along with an instance. तो देखो इसका जो आंसर है वो है universal proposition along with an, क्योंकि देखो उदाहरण के तौर पे हम क्या लेके चलते हैं, जैसे मैंने वहाँ पे एग्जांपल लिया था कि उसने कभी आग में से क्या देखा था कि स्मोक निकलती देखी थी, ठीक है। जब अब जैसे ही उसने हिल से स्मोक निकलता देखा तो वो यूनिवर्सल था, मतलब उसने देखा कि जहाँ से भी फायर निकल, मतलब फायर लगती है जहाँ पे भी, वहाँ से धुआँ निकलता ही निकलता है, ठीक है। तो ये एक यूनिवर्सल प्रपोजल, मतलब एक उदाहरण के तौर पर उसने लिया ना कि मैंने जहाँ पर भी पहले आग लगी देखी थी तो वहाँ देखा था कि धुआँ उठता है, तो ये उदाहरण हो गया, ठीक है। तो ये एक यूनिवर्सल प्रपोजिशन होती है जिसका एक इंस्टेंस होता है। तो अब जो हम ये देख लेते हैं कि ये था क्या, स्टेटमेंट ऑफ रीज़न तो था हमारे पास हेतु, ठीक है, जिस वजह से होता है, proposition to be proved that is प्रतिज्ञा जो भी हम देख रहे हैं, ठीक है, कंक्लूजन प्रूव्ड जो हमारे पास निगमना होता है, ठीक है, और जो यूनिवर्सल प्रपोजिशन हमारे पास क्या हो गई, उदाहरण, ठीक है। Next, according to classical Indian school what is the correct sequence of step. देखो करेक्ट सीक्वेंस बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, डायरेक्ट क्वेश्चन आया हुआ है। तो सबसे पहले ये होती है जिसको हमने प्रूव करना होता है, हेतु जिसका स्टेटमेंट ऑफ रीज़न, उदाहरण जो हमने अभी देखा यूनिवर्सल, जो भी यूनिवर्सली अप्लाई होता है, और उपनयन जो उसके बेस पे हम करते हैं, और निगमना जो निष्कर्ष निकलता है, ठीक है। नेक्स्ट फिर से आ गया कि जो देवदत्ता है वो क्या है, फैट है और वो रात को नहीं खाता, तो मतलब दिन में नहीं खाता तो ऑब्वियसली वो रात को खा रहा होगा, तो ये क्या कर रहा है, इम्प्लाई कर रहा है, इम्प्लीकेशन कर रहा है, कुछ इन्फर कर रहा है। तो वो क्या था, हमारा अर्थपति था, अर्थपति को बोलते हैं हम इम्प्लीकेशन, ठीक है, अर्थपति को क्या बोलते हैं, इम्प्लीकेशन भी बोलते हैं। Next, which one of the following is true with respect, respect to Anuplabdhi as a means of knowledge. इसने बोला कि one do not cognise the pot on the table therefore it is absent there, one directly perceive the absence of pot on table, one infer the absence of pot on the table since one do not find it to be there, one know the absence of pot on the table because one know is its similarity with other. देखो सिमिलैरिटी वाला तो यहाँ पे कुछ ऐसे कंसेप्ट है नहीं, तो ये तो कंसेप्ट गया। अब Anuplabdhi में क्या होता है कि जो हम देख रहे हैं पर हम देख नहीं पा रहे हैं, पर उससे भी हमें क्या मिल रहा है, नॉलेज। तो इसने यहाँ पे यही कहा है कि one do not cognise the pot on the table, उसने जाना नहीं कि वहाँ पे टेबल है, रेफर नहीं किया, पर इसलिए वहाँ से वो एबसेंट है। तो यहाँ पे एक Anuplabdhi से हमें क्या मिल रहा है, एक सोर्स की वहाँ पे टेबल पे क्या है, भाई जार नहीं है, पोट नहीं है, ठीक है। Next, assumption of an unperceived fact in order to reconcile two apparently inconsistent perceived fact is known in Indian logic as. देखो इसने क्या बोला कि एक अनपरसीव्ड फैक्ट निकालना, मतलब कि आप अपने हिसाब से तर्क निकाल रहे हो उसका, ठीक है, रिकनसाइल करके जो भी आपके पास फैक्ट है। अब वहाँ पे क्या था, देखो उसने बोला था कि, अब इसने बोला था कि आपके पास दो कोई भी अपरेंटली कोई भी परसीव्ड फैक्ट है कि देवदत्ता है वो फैट है और वो दिन में नहीं खाता, तो आपने इन दोनों से क्या अर्थ निकाल लिया, क्या इम्प्लीकेशन कर लिया कि यार वो क्या कर रहा होगा, क्या कर रहा होगा अगर वो देवदत्त तो वो नाइट में खा रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ जाता है वो अर्थपति पे, ठीक है।
तो ये था, ये थे सारे Indian Logic पे जितने भी अभी तक क्वेश्चन हैं जून 2019 और दिसंबर 2019 के। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो do like and share with your friends, और आप, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो डू सब्सक्राइब और अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखिए गाइस, क्योंकि जहाँ तक है एग्ज़ाम हो भी सकता है, मतलब चांसेस हैं कि होगा ही, पर फिर भी आप अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू रखिए। अगर नहीं हुआ तब भी अच्छा है, हुआ तब भी अच्छा है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, ऐसे ही हम अभी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट मैं वर्बल रीजनिंग पे ट्राई करूँगी लेके आने की, ताकि आपके कंसेप्ट लास्ट में बिल्कुल क्लियर हो जाए। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.